तो Current Affairs के अंतर्गत आज के सेशन में हम महत्वपूर्ण Current Affairs आप सभी के साथ में डिस्कस करने जा रहा हूं और आप सभी इन Current Affairs के नोट्स बनाते जाइए, इनको रिवाइज करते जाइए। ये निश्चित तौर पे Current Affairs आपको आपके एग्जाम हॉल पे देखने को मिलेंगे। ये Current Affairs बहुत चुन करके मैं आप सभी के लिए लाता हूँ। ये मोस्ट एक्सपेक्टेड Current Affairs हैं, पिछले डेढ़ साल का Current Affairs है और डेढ़ साल के Current Affairs आपके एग्जाम में आएगा। तो आप जब भी एग्जाम दे रहे हैं, Current Affairs का सेशन आप सभी के लिए रामबाण रहने वाला है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, Current Affairs की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे देख पा रहे होंगे एक ओवर ब्रिज है, फ्लाई ओवर है। तो ये आपका भी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड आपका बना है। नागपुर मेट्रो द्वारा दुनिया का सबसे लंबा डबल डेकर वायडक्ट बनाया गया है। ठीक है, क्या बनाया गया है? वायाडक्ट, डबल डेकर वायाडक्ट बनाया गया है। अब ये क्या होता है, वायडक्ट क्या होता है? देखिए वायडक्ट क्या होता है, आमतौर पर एक लंबा पुल होता है ये, या पुलों की एक श्रृंखला होती है जो मतलब आ, जिनका फैलाव जो होता है या तो समुद्री किनारों पर होता है या फिर आ, समुद्र तटों के आसपास होता है या कहीं पे आसपास जो है जहां पर रेलवे गई हो उसके ऊपर होता है। तो वायडक्ट एक पुल है, ठीक है, लंबा पुल है या पुलों की एक श्रृंखला है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, वायडक्ट इस तरीके से बनाए जाते हैं ताकि पुल के साथ पुल बनाए जा सके, एक साथ दो पुल तीन पुल बनाए जा सके। जैसे आप अभी यहां पर देखिए इस वायडक्ट में नीचे तो रेल जा रही है, देखिए नीचे रेल जा रही है, उसके ऊपर ये दो ओवरब्रिज बनाए गए हैं। एक में तो ये आपका सामान्य यातायात परिवहन जा रहा है, ऊपर मेट्रो ट्रेन जा, मेट्रो ट्रेन जा रही है। तो आमतौर पर देखिए त्रिस्तरीय व्यवस्था है, नीचे से तो आपकी जो है रेलवे लाइंस गई है, उसके ऊपर से आपका ये ओवरब्रिजिंग हुई है। तो ये नागपुर मेट्रो के द्वारा ये पूरा का पूरा वायडक्ट बनाया गया है। तो नागपुर मेट्रो के द्वारा ये फ्लाईओवर जो बनाया गया, हाईवे है, इसमें फ्लाईओवर है और मेट्रो रेल के साथ डबल डेकर वायडक्ट ये 3.4 किलोमीटर लंबा है, 3.14 किलोमीटर लंबा आपका जो है वायडक्ट है। इसका निर्माण करने के बाद इसका Guinness book of world record में नाम दर्ज किया गया है। 7 दिसंबर 2022 को नागपुर मेट्रो को इस उपलब्धि के लिए सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ, उपलब्धि प्राप्त हुई। ठीक है, तो ये आपका एशिया का सबसे बड़ा वायडक्ट है और इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में एशिया की सबसे लंबी संरचना के तौर पे भी इसको जो है रखा गया है। तो नागपुर में वर्धा से लेकर के वर्धा रोड जो आपकी है नागपुर में, वर्धा रोड में 3.14 किलोमीटर डबल डेकर वायडक्ट बनाया गया। ये 5 मार्च 2019 को मेट्रो रेल यातायात के तौर पे इसको शुरू किया गया था और ये जो है फिर 13 मार्च 2020 को हाईवे बना दिया गया। यहाँ पर देखिए नेशनल हाईवे भी नीचे से जा रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है, नागपुर मेट्रो द्वारा मेट्रो प्रणाली के द्वारा ये सबसे बड़ा डबल डेकर वायडक्ट है। तो मेट्रो के तौर पे देखें तो ये पूरे दुनिया का सबसे बड़ा है, दुनिया का सबसे बड़ा डबल डेकर वायडक्ट है। वायडक्ट मैंने आपको बताया कि वायडक्ट एक क्या होता है, ऐसी परिवहन व्यवस्था होती है जिसमें कई सारे पुल होते हैं या पुलों की एक श्रृंखला होती है जो समुद्र तटों के साथ जुड़े होते हैं या फिर बहुत सारे टावरों के साथ जो इनका फैलाव जो है शहरों के ऊपर से होता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इनका उद्देश्य होता है वायडक्टों का कि सड़क पुल का निर्माण भी इनके साथ किया जा सके, रेलवे ट्रैक बनाया जा सके। तो central road transport and highway ministry जो हमारे हैं नितिन गडकरी साहब, उनके द्वारा राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण और महाराष्ट्र मेट्रो दोनों को जो है इन्होंने क्या किया है, इसको बधाई भी दी है कि ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो एक सिविल इंजीनियरिंग का एक जो है आप देख सकते हैं अद्भुत नमूना है। ठीक है, एक तो ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है, स्पष्ट है सभी को? ठीक है, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। अब आगे चलते हैं, अगली रिपोर्ट आपकी एक है, इसका नाम है प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक। प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक 2020-21, प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक, प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक 2020-21, प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक 2020-21। ठीक है, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग शिक्षा मंत्रालय के द्वारा इसे जारी किया गया है। अब देखिए ये जारी क्यों किया जाता है, इसका अल्टीमेट उद्देश्य क्या है, किसने जारी किया, शिक्षा मंत्रालय ने। ठीक है, इसका उद्देश्य होता है कि पहली बात तो शिक्षा से जुड़े हुए डेटा आ जाएं, आंकड़े आ जाएं, ताकि शिक्षा से जुड़ी हुई नीति का निर्माण जो करना है उसके लिए सभी को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित हो सके, पाठ्यक्रम और सिलेबस में सुधार किया जाए। ठीक है, तो जो सिलेबस है, सिलेबस में सुधार हो सके, सिलेबस में सुधार हो सके इसमें। ठीक है, प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक 2020-21 में पाठ्यक्रम में सुधार किया जा सके आपका, और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित कराई जा सके। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित हो, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित हो और पाठ्यक्रम में सुधार हो सके। प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक जो आपका है इसी कारण से जारी किया जाता है। ठीक है, क्लियर है, स्पष्ट है। अब देखिए इसमें कई सारे स्तर बनाए गए हैं, कई सारे आधारों पे मानक बनाए गए हैं। तो इसमें पहला स्तर जो आपका, इसमें टोटल 1000 अंक दिए जाते हैं। टोटल 10 श्रेणियों में इसको विभाजित किया गया है। कितनी बनाई गई हैं? 10 श्रेणियां विभाजित की गई हैं, 10 श्रेणी। तो जो पहली श्रेणी है, पहली श्रेणी के लिए 950 से लेकर के 1000 अंक मिलने चाहिए, ये पहली श्रेणी है। दूसरी श्रेणी में 901 से लेकर के 950 तक आपके अंक होने चाहिए।
ठीक है, ऐसे करके श्रेणियां बनाई गई हैं, टोटल दस श्रेणी बनाई गई हैं। तो पहले स्तर में तो कोई भी स्टेट नहीं है हमारे यहाँ पे, पहले स्तर पे ना तो कोई स्टेट है ना तो कोई केंद्र शासित प्रदेश है। दूसरे स्तर पे टोटल सात स्टेट है आपके, दूसरे स्तर पर सात स्टेट और केंद्र शासित प्रदेश इसमें सम्मिलित हैं। ठीक है, फिर से बता रहा हूं, दूसरे स्तर पर सात स्टेट कौन कौन से हैं एक बार नाम सबके लिख लेते हैं। दूसरा स्तर पे पहले है केरल, केरल है, नाम लिख लीजिए। दूसरे स्तर पे, पहले स्तर पे कोई भी नहीं है, पहले स्तर पे कोई भी नहीं है। दूसरे स्तर पे केरल है, फिर पंजाब है, पंजाब के बाद चंडीगढ़ है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, राजस्थान है, आंध्र प्रदेश है, सात हो गए। फिर से केरल, केरल के बाद पंजाब, पंजाब के बाद चंडीगढ़, फिर महाराष्ट्र, फिर गुजरात, फिर राजस्थान, फिर आंध्र प्रदेश। हमारा उत्तर प्रदेश तीसरे स्तर पे है, उत्तर प्रदेश स्तर तीन पे शामिल है। ठीक है, तो यहाँ पे कौन कौन सी स्टेट है? केरल हो गया, पंजाब हो गया, चंडीगढ़ हो गया, महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया और आंध्र प्रदेश हो गया। तो इनको शामिल किया गया है आपके स्तर दो में। क्लियर है, स्पष्ट है सभी को? ठीक है, अभी स्तर दो में गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश पहली बार सम्मिलित हुए हैं ये। ठीक है, तो ये आपको क्लियर रखना है सभी लोग, सारे बच्चे, स्पष्ट है सभी को मेरी बात? ये वाला प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक देखिए किस लिए जारी किया गया है, ये एक डेटा है ताकि इससे सिलेबस में सुधार किया जाए और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दी जा सके, और ये शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है आपका प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक। तो इसके तहत जो है ती दस स्तर बनाए गए हैं। दस स्तर में पहले स्तर में कोई नहीं है, दूसरे स्तर में सात स्टेट आते हैं। केरल है आपका, केरल के बाद पंजाब है, चंडीगढ़ है, महाराष्ट्र है, गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, इतने इसमें सम्मिलित है। ठीक है ना, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ये हो गया आपका, आगे चलते हैं अगला, अगला Current Affairs है आपका। हाँ, अगले Current Affairs पे चलते हैं। हाँ, ये देखिए यहाँ पे दिए गए हैं ये श्रेणियां, केरल हो गया आपका, ये सब ग्रेड दिए गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक नया गठबंधन बनाया गया आपका, एशियाई पॉम ऑयल गठबंधन, एशियाई पॉम ऑयल गठबंधन बनाया गया है, इसको बोलते हैं एपीओए, एपीओए ये बनाया गया आपका एक Asia palm oil alliance, APOA, इसका अनावरण किया गया है। ठीक है, अब इनको बनाया किसने किसने है, जो एशिया के पांच प्रमुख पॉम ऑयल को पॉम ऑयल आयात करने वाले देश हैं उनके द्वारा बनाया गया है। तो देखिए आप समझिए, इसका पहले तो एक आयोजन हुआ था ग्लोबायल इंडिया, ग्लोबायल इंडिया सितंबर 2022 में ग्लोबायल इंडिया का आयोजन हुआ था आगरा में। ठीक है, ग्लोबायल इंडिया, ग्लोबायल G L O B O I L, Globoil India का आयोजन किया गया था।
ग्लोब ऑयल इंडिया का आयोजन आगरा में किया गया था। कहां पे किया गया था? भारत के आगरा में किया गया था, ठीक है। अब ये आपका एक सम्मेलन जो है विश्व में जो खाद्य तेल हैं और कृषि व्यापार सम्मेलन के तौर पे ये मतलब एक सम्मेलन है ग्लोब ऑयल, हर वर्ष होता है। विश्व के अग्रणी खाद्य तेल और कृषि व्यापार प्रदर्शनी होती है, पुरस्कार दिए जाते हैं, सारा सम्मेलन किया जाता है। इसी सम्मेलन के दौरान एशियाई पॉम ऑयल गठबंधन बनाया गया, एपीओए का निर्माण किया गया और इसमें विश्व के जो पांच, एशिया के पांच प्रमुख आयातक देश हैं, पांच प्रमुख आयातक देश हैं जो पाम ऑयल का आयात करते हैं, उन देशों ने, जैसे भारत हो गया, पाकिस्तान हो गया, श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया और नेपाल, इन देशों के द्वारा इसका गठन किया गया, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, क्लियर है, स्पष्ट है। पहले पांच देशों के द्वारा, पांच जो इंपोर्ट करते हैं, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल, इनके द्वारा इसका गठन किया गया। तो भारत में पहली बार जो है इसका आयोजन जो पॉम ऑयल है, ठीक है, भारत एशिया में ताड़ का तेल, पॉम ऑयल का मतलब है ताड़ का तेल, उसका सबसे बड़ा आयातक है और वैश्विक आयात का 15% हिस्सा भारत ही से आयात करता है। इसके बाद चीन का नंबर आता है, फिर पाकिस्तान है, फिर बांग्लादेश है। तो यहां पर जो है भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल ने जो है इसका क्या किया है, पॉम ऑयल जो है गठबंधन को बनाया इन्होंने। और ये ताड़ के तेल, विश्व में ताड़ का तेल आप सभी जानते हैं, ये आप आ, ये वृक्ष होता है ताड़ आपका, इसी से ये जो है आपका पॉम ऑयल निकाला जाता है और खाद्य पदार्थ के तौर पे यूज किया जाता है। तो एपीओए की पहली बैठक जो है, इसकी पहली सभा भार, भारत के आगरा में ही इसका जो है, इसको पहली सभा इसकी हुई भी थी। और जो अतुल चतुर्वेदी हैं, इस गठबंधन के पहले अध्यक्ष बनाए गए हैं, भारत के ही हैं, अतुल चतुर्वेदी जी को इस गठबंधन का पहला अध्यक्ष बनाया गया, ठीक है। एपीओए, एपीओए पहली आम सभा का आयोजन आगरा में ग्लोब ऑयल शिखर सम्मेलन के तौर पे, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है, स्पष्ट है। ग्लोब ऑयल शिखर सम्मेलन ताड़ के तेल को लेकर के अलायंस है, Asian palm oil alliance, Asian palm oil alliance के तौर पे इसको हम जानते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये बैठक हुई थी आपकी एशियन पॉम ऑयल अलायंस को लेकर के। ये आप देख सकते हैं, ये है आपका जो इससे बीज निकलते हैं उनसे तेल बनाया जाता है ताड़ के, ठीक है। आगे चले अगला, क्लियर है, स्पष्ट है सभी को? क्लियर करते जाए करो, एक एक करंट क्लियर होता जाए, आप करते जाओ, ठीक है। ये भारत का पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन है, पहला, भारत का प्रथम, प्रथम पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन, भारत का पहला पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 6 से 7 जुलाई 2022 को नई दिल्ली में आयोजित हुआ। कहां पे हुआ? नई दिल्ली में। पहला आपका ये पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में हुआ है। कहाँ हुआ है? नई दिल्ली में। First India animal health summit 2022, ठीक है। यह दो दिवसीय शिखर सम्मेलन है। इसका उद्घाटन केंद्रीय मत्स्य पालन और डेयरी मंत्रालय के द्वारा किया गया। तो उद्घाटन केंद्रीय मत्स्य पालन मंत्री हैं, इनके द्वारा किया गया है। तो भारत का पहला पशु स्वास्थ्य सम्मेलन आपको ध्यान रखना है, नई दिल्ली में आयोजित हुआ। इससे भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, ये आप देख रहे हैं इंडिया एनिमल हेल्थ समिट 6 से 7 जुलाई नई दिल्ली में आयोजित हुई। नेक्स्ट ये है आपका, ठीक है, आयोजित हुआ ये Indian chamber of food agriculture and agriculture today group में, और किसी देश के खाद्य और पोषण सुरक्षा, ग्रामीण आय समृद्धि, समग्र आर्थिक विकास की प्राप्ति के लिए पशु स्वास्थ्य पर बल प्रदान करने के उद्देश्य से किया गया है ये। और उद्घाटन इसका केंद्रीय मत्स्य पालन डेयरी पुरुषोत्तम रूपाला जी हैं आपके, पुरुषोत्तम रूपाला जी केंद्रीय मत्स्य पालन और डेयरी मंत्री आपके पुरुषोत्तम जी हैं, तो इनके द्वारा ये किया गया आपका, ठीक है, उद्घाटन किया गया। आयोजित कहाँ हुआ है? Indian chamber of food and agriculture में, ठीक है। चलिए अगला चलते हैं। आप देख रहे हैं सबसे ज्यादा आप लोग प्रयोग करते हैं इसका, ये है शक्कर, चीनी, चीनी बोलते हैं, शक्कर बोलते हैं, शुगर बोलते हैं, जो भी आप बोलते हो। अक्टूबर 2022 में उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के द्वारा एक आंकड़ा जारी किया गया जिसमें बोला गया भारत चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक है। चीनी के हम सबसे बड़े उत्पादक हैं, उत्पादक, और सबसे बड़े उपभोक्ता हैं, सबसे बड़े उत्पादक हैं, सबसे बड़े उपभोक्ता हैं, ठीक है। उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा आंकड़े जारी किए गए, जिसके तहत ये बताया गया कि भारत चीनी का सबसे बड़ा उपभोक्ता बन चुका है और सबसे बड़ा जो है क्या बन चुका है, ठीक है, उत्पादक बन चुका है। दोनों चीजें हैं, सबसे ज्यादा हम इसको जो है उत्पादन करते हैं, सबसे ज्यादा उपभोक्ता, और निर्यात करने में, निर्यात करने में हम दूसरे नंबर पे हैं, निर्यात करने में हम दूसरे नंबर पे हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, निर्यात करने में हम दूसरे नंबर पे हैं। तो सबसे बड़ा उत्पादक, सबसे बड़ा उपभोक्ता और एक्सपोर्टर हम सेकंड नंबर पे हैं। ये एक डेटा याद करिएगा। विष्णुदेव कुमार जी कानून मंत्री जी से जुड़ी हुई जानकारी का मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर दूंगा। अभी जो सुप्रीम कोर्ट और कानून मंत्री वाला जो डिबेट था उसको लेकर के मैं आने वाली क्लास में डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगला चलते हैं, विश्व निवेश जो है समिट आपकी हुई थी, रिपोर्ट आई है, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2022, WIR 2022 आपकी आई है, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2022, ठीक है। तो 9 जून 2022 को अंकटाड एक संस्था है आपकी, यूनाइटेड नेशन की ही ये संस्था है आपकी अंकटाड, इसके द्वारा विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 जारी की गई, ठीक है। इसका जो थीम था वो था अंतर्राष्ट्रीय कर सुधार और सतत निवेश पे वो देना। तो जो एफडीआई आता है वैश्विक स्तर पे, विश्व निवेश रिपोर्ट 2022, एफडीआई की बात कर रहे हैं, तो एफडीआई किस देश में कितना आया, कौन सा देश एफडीआई के लिए लोगों की पहली पसंद है, ठीक है। तो एफडीआई को लेकर के एक बार यहाँ पे बात कर रहे हैं कि टोटल कितना एफडीआई आया। तो इनफ्लो और आउटफ्लो दोनों चीजें होती हैं। तो इनफ्लो कितना हुआ, मतलब देश के अंदर एफडीआई आया कितना, एफडीआई मतलब प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, बाहर से कितने इन्वेस्टर आए और यहां से कितना दूसरे देशों में गया। तो इनफ्लो में नंबर एक में है आपका यूएसए, 2021 की बात कर रहे हैं, 2021, ठीक है, यूएसए, ठीक है, नंबर एक में यूएसए, सबसे ज्यादा यूएसए में लोगों ने जो है निवेश मतलब एफडीआई प्राप्त करने वाला पहले नंबर पे बना यूएसए, फिर है दूसरे नंबर पे चीन और तीसरे नंबर पे हांगकांग, हांगकांग यहाँ पे एफडीआई सबसे ज्यादा आया, ठीक है, ये इनफ्लो हुआ आपका। हांगकांग भी चीन का ही हिस्सा है, ठीक है, लेकिन one China two country system के अंतर्गत एक ऑटोनोमस पार्ट, पार्ट है उसका। अब भारत की बात करें तो भारत 2021 में सातवें नंबर पे था, भारत सातवें नंबर पे था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो 2021 में भारत, अमेरिका नंबर एक में है, फिर चीन है, फिर हांगकांग है, फिर आपका भारत है सातवें नंबर पे एफडीआई प्राप्त करने में, ठीक है, क्लियर है, स्पष्ट है। और 2021 में टोटल प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हमें कितना मिला, 45 बिलियन डॉलर। कितना मिला, 45 बिलियन डॉलर, 45 पहले से बहुत कम है, मतलब पिछले साल बहुत आया था बिलियन डॉलर, ठीक है, 45 बिलियन डॉलर आया। 2020 में यही आपका 64 बिलियन डॉलर था, यानी 29 बिलियन डॉलर आपका कम हो गया ये, ठीक है। तो ये आपका जो है इनफ्लो कितना हुआ, इनफ्लो में भारत सातवें नंबर पे है, सेवेंथ रैंक पे है, 45 बिलियन डॉलर 2021 में भारत को जो है ये मिला था। 2020 में हमारी आठवीं रैंक थी, लेकिन एफडीआई ज्यादा हमें प्राप्त हुआ था, ठीक है। अब बात करते हैं आउटफ्लो कैसा रहा, बहिर्प्रवाह, मतलब यहां से कितना विदेशी निवेश वापस गया या अन्य देशों के लिए गया। तो इसमें भी नंबर एक में आपका यूएसए है, नंबर दो पे जर्मनी है, नंबर तीन पे जापान है, ठीक है। ये तो आपका इनफ्लो था, एफडीआई अंतर प्रवाह। दूसरा आउटफ्लो है आपका, ठीक है। तो आउटफ्लो में, आउटफ्लो में आपका नंबर एक यूएसए, नंबर दो जर्मनी और नंबर तीन में आपका जापान है, क्लियर है, स्पष्ट है, ये आउटफ्लो है। और जो है भारत से भी एफडीआई बहिर्प्रवाह हुआ है, 16 बिलियन डॉलर भारत से भी गया, यहाँ से भी, ठीक है, यहाँ से भी 16 बिलियन डॉलर जो है आपका आउटफ्लो किया गया है, ठीक है। तो आप देखिए ये दोनों डेटा याद रखना है। 2021 में अमेरिका नंबर एक, फिर चाइना और हांगकांग एफडीआई प्राप्त करने में, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त करने में। तो ये आपका वैश्विक निवेश रिपोर्ट है, ठीक है, वैश्विक निवेश, निवेश रिपोर्ट 2022, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2022, ठीक है, इंटरनेशनल टैक्सेस एंड रिफॉर्म एवं देखो हर जगह पे सतत विकास को इस समय बहुत ज्यादा सतत निवेश, सतत विकास, तो सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट मतलब लगातार इन्वेस्टमेंट आती रहे, ये जो है इसका पर्टिकुलर थीम था, ठीक है। तो ये आपके टोटल एक तो आपका ये हो गई विश्व निवेश रिपोर्ट हो गई एक न्यूज, दूसरी न्यूज आपकी शुगर को लेकर के हो गई कि चीनी के सबसे बड़ा उत्पादक उपभोक्ता और दूसरे निर्यातक बन गए हम, ठीक है। इसके बाद भारत में पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में हुआ था, ठीक है, ये आपका हो गया। इसके बाद ये पॉम ऑयल को लेकर के गठबंधन बना है, ठीक है, ये एक गठबंधन बनाया गया है, एशियाई पॉम ऑयल गठबंधन, ठीक है, पांच देशों ने मिलकर बनाया, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, पड़ोसी देश है हमारे सारे ये, ठीक है। और इसके बाद ये आपका प्रदर्शन श्रेणी सूचकांक 2020-21 ये टॉपिक हो गया। और ये आपका नागपुर मेट्रो के द्वारा डबल डेकर वायडक्ट बनाया गया है, जिसको दुनिया का सबसे लंबा डबल डेकर वायडक्ट बोला गया है। तो आज के Current Affairs के अंतर्गत ये टॉपिक आपके पर्याप्त हैं, इतने ही टॉपिक आपको करने हैं और बस इनको रिवाइज करो जितना कर सकते हो, ठीक है। डेली डेली देखिए कितने सारे टॉपिक मैंने करा दिए। जो बच्चे नए हैं, पहली बार जो है कंटेंट देख रहे हैं, पूरे क्लासेस को देखिए, कोई भी मत छोड़िए, ए टू जेड सारा देख लीजिए, आपका भला हो जाएगा आपके एग्जाम में। और आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, ये Current Affairs आपके लिए बेस्ट Current Affairs है, बहुत चुनिंदा Current Affairs है। यदि आप इतना करके जाएंगे, अभी जो भी एग्जाम हो रहा है उनमें Current Affairs से सारे क्वेश्चन यहीं से निकल रहे हैं, ठीक है। तो बस एक बार इन्हें पूरा कर लीजिए और रिवाइज कर लीजिए, ठीक है।